तो हम राजकुमार जी के साथ हैं, राजकुमार जी कुछ बताओ बेटी के बारे में क्या पहले बोलती क्या था, किस तरह से चला और अब कैसा लग रहा है तो बोलती नहीं थी, अच्छा, अब बोलने लगी है, तो आप बुलवाएंगे थोड़ा सा हमारे साथ मतलब वो भी हैं, जिनके आवाज आ गई है, तो नाम क्या है, उनका पहले नाम बोलती थी? नहीं तो अतनी बोलती थी, अब वाइस में क्लारिटी आ गई, मतल़ा थोड़ीसी सत्वाई, तो आपका क्या नाम है, ममता पहले ये ममता, अच्छे से नहीं बोलती थी, मतलब थोड़ा अब पहले यह तुतलाती थी, clarity of voice नहीं थी, लेकिन आप एक महीने के कॉर्स में ही, लगबख अभी चल रहा है इनका, अब आज में clarity आगी, है न ममता, ऐसे ही है? यह जो, पापा नहीं है, पापा का क्या नाव है? राज कुमार, और मम्मी का? अब अच्छा लग रहा है, कुछ-कुछ? है? तो अभी देखे, थोड़ी ची शाय है, लेकिन, इस सब miracle हो ली, पहले जिस तरीके से यह नहीं बोल पाती थी, और मतलब, एक ऐसी city भी है, financially भी थोड़ा सा, यहां थोड़ी दिकत है, परिशानी है, बढ़ फिर भी सारे संवर्षों को देखते हुए, और इस तरह का इनका रिजल्ट आया है, वो काबिले कारीफ है, क्या मुने जी, आप भी कुछ कहना कहेंगे है? कहना कहा है, राज कुमार जी को हमने बताया, कि सर आपकी बेटी बहल गएगी, तो उन्होंने एक भरोसा करा, विश्वास किया, और हम ही सकते बैठे थे, और उन्होंने हम से दवाई मंगवाई, और हमने बेटी को दिया था ठंडर और किर्जी डोग, जिसकी वज़े से आज बेटी साप बोलने लगी है, और धन्यवाद हो हमारे MD सर का, बहुत बढ़िया, ठैंकि सोमक मने जी और मैं भी चाहूँगा, संजीब सरकाब मैं भी धन्यवाद देना चाहूँगा, जो MD है, AWCL के और इस तरह से, जो आईरुवेट पे रिसर्च और गहन अद्धियन के साथ लोगों की, मतलब ऐसी सी बिमारियां ठीक हो रही हैं, जो कि लाई-इलाज हैं, मतलब डॉक्टर उनको नहीं कर पा रहे, तो दोस्तों बस अपने परिवार कैसी तरह से ध्यान लखें, कर दोस्तों आर्प से,